दोस्तों जय हिंद। पत्रकार नवीन कुमार के बारे में बहुत से लोग इस बात के लिए फिक्र हैं कि आखिर उनकी अब तबीयत कैसी है। कई दिन से वो अस्पताल में भर्ती हैं, LNGP में वो एडमिट हैं, ICU में हैं, लेकिन उनके हालात कैसी है यही फिक्र लोगों को सता रही है। बहुत से लोगों ने हमें फ़ोन भी किया, बहुत से लोगों ने हमें मेल पर मैसेज भी भेजा और वो यही पूछ रहे हैं कि आखिर ताज़ा अपडेट क्या है। तो आज हम आपको ताज़ा अपडेट बता देते हैं, जो आज ताज़ा अपडेट जो हमारे हाथ लगी है, जो हमारे लोगों ने बताया है और जो नवीन कुमार को करीब से जानते हैं उन लोगों ने खास तौर पर बताया है, उसे ध्यान से सुनिए। नवीन कुमार की तबीयत अब पहले से बहुत बेहतर है और ये आप सब लोगों की दुआओं का असर है। जिस तरह से आप सब लोगों ने नमाज में दुआ मांगी, जिस तरह से आप लोगों ने हमारे Facebook में आकर के वहाँ पे लिखा, आप लोगों ने जिस तरह से लिखा, हमारे यूट्यूब के कम्युनिटी पेज पे आप लोगों ने लिखा, नवीन कुमार को आप लोगों की दुआएं लगी और आप लोगों की दुआओं की बरकत से ही नवीन कुमार अब सेहतयाब हो रहे हैं, पहले से बेहतर हो रहे हैं। हमें पता ही चला है कि नवीन कुमार अब काफ़ी बेहतर हैं, वो खुद खाना भी खा रहे हैं और जल्द ही वो स्वस्थ हो जाएंगे, ऐसी हम उम्मीद करती हैं, करते हैं। लेकिन अब जो चिंता वाली बात है वो चिंता वाली बात नहीं रही। तो इसलिए आप सब लोग जो है नवीन कुमार की सेहतयाबी के लिए, बेहतर सेहतयाबी के लिए दुआ करें और ये आप सब लोगों के दुआओं की बरकत है, ये बात मैं फिर से आप लोगों को कह रहा हूँ। और नवीन कुमार ने हमारे उस वीडियोस को देखा है, पहली वीडियोस को जो हम लोगों ने लिखा था कि ICU में भर्ती नवीन कुमार दुआ की गुजारिश। तो जो इस वीडियो को थंबनेल को भी देखा, कुछ लोगों ने इसे शेयर भी किया है। नवीन कुमार ने आप लोगों के लिए एक मैसेज भी दिया है और नवीन कुमार ने क्या मैसेज दिया है हम आपको बता रहे हैं। नवीन कुमार ने लिखा है, मैं जल्द लौट कर आऊँगा। ये उन्होंने मैसेज दिया है आप लोगों के लिए और जो भी उनके सेहत के लिए दुआ कर रहे हैं हमारे चैनल के ज़रिए, उन सब लोगों को मुबारक हो। आप सब लोगों की दुआएं काम आई। कहते हैं ना कि जहां दवा काम नहीं करती वहां दुआ काम करती है और ये बीमारी ऐसी है जो दुआओं से ही ख़त्म हो पाएगी। लोग दवाएं तो कर रहे हैं, ठीक भी नहीं हो पा रहे हैं, दवाएं भी नहीं है तो ठीक कहाँ से होंगे। तो इसलिए लोग सभी तो ऊपर वाले के भरोसे ही बैठे हैं। नवीन कुमार ने जो बात कही है कि मैं जल्द लौट कर आऊँगा, आप सभी लोगों की दुआएं चाहिए। ये पत्रकार नवीन कुमार की मैसेज है और आप लोगों की बहुत बहुत मुबारकबाद हो, आप लोगों के दुआएं काम आई। जो लोग घबरा रहे थे, परेशान हो रहे थे कि नवीन की सेहत कैसी है, नवीन की हालत अब कैसी है। नवीन कुमार इसलिए भी खास है क्योंकि नवीन कुमार एक मुखर आवाज़ है। नवीन कुमार की आवाज़ सत्ता के कानों में गूंजती है, उनके दिमाग में गूंजती है और उनको बात मानने पर मजबूर करती है, क्योंकि पत्रकारिता ही वो एक लाइन है, वो पेशा है जिसके ज़रिए आप सरकारों की आंख में आंख मिला करके सवाल पूछ सकते हैं, हुकूमत से अपनी मांग मनवा सकते हैं। भले ही पत्रकार आज चाटुकार बन गए हों, न्यूज़ चैनलों पर बैठ करके दिन भर वो भांडगिरी कर रहे हों, दिन भर वो चमचागिरी कर रहे हों, सरकार के आगे खड़ा होकर झुंझुना बजा रहे हों, लेकिन नवीन कुमार जैसी आवाज़ चाहिए।
विनोद दुआ के बारे में भी यह है कि विनोद दुआ जो है वो ठीक हैं, वो घर पर ही है, वो नवीन की तरह ICU में भर्ती नहीं है, लेकिन वो पॉजिटिव हैं, फिलहाल वो ठीक हैं। Ravish Kumar भी ठीक हैं, वो अपने अपडेट जो है Facebook पर अपना देते रहते हैं, आप जानते ही हैं। तो इस तरह से आप सब लोग जिस बात का इंतज़ार कर रहे थे वो बात यही है कि नवीन कुमार पहले से बहुत बेहतर हैं। उनके सहयोगी हैं डॉक्टर सोनू, उन्हीं के हवाले से ये जानकारी सब लोगों तक पहुंच रही है कि नवीन कुमार की सेहत काफ़ी बेहतर है, खाना खा रहे हैं, जल्द स्वस्थ हो जाएंगे, चिंता की कोई बात नहीं है, पहले से वो काफ़ी बेहतर है। फिलहाल आज हम इस बात के लिए नहीं कहेंगे कि आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब ना करें, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए, हमारे चैनल को जो है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को फॉरवर्ड करिए जहां तक आप लोग जानते हो। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई खबर के साथ। जय हिंद।